हेलो नमस्कात दोस्तों दोस्तों आज किस वीडियो में बताएंगे कि आखिर क्यों रात्री में मस्तक पर तिलक लगा कर क्यों नहीं सोना चाहिए कहते हैं कि रात्री की समय अपने ठाकुजी की चहरे पर भी तिलक नहीं होना चाहिए और जो तिलक लगा कर सोते हैं या पूजा करते समय सुबा या साम की समय अपने मस्तक पर तिलक लगा लेते हैं और उस तिलक को लगा कर रात को सो जाते हैं उन मनश्य को कभी भी तिलक लगा कर नहीं सोना चाहिए संथो या ब्रहमचारी ग्रहतो या वनप्रस्थी उसको भी अपने माथे का तिलक साफ करके ही सोना चाहिए आप सभी जानते हैं कि रात को सोती समय बुद्धी में नकरात्मक बाते आती हैं नकरात्मक उजा आती हैं सपन गलत भी रिखते हैं इससे हमारा जो तिलक लगा होता है भगवान का उसका अपमान होता है इसलिए रात्री को तिलक लगा कर नई सोना चाहिए एक बात और हमारे बड़े बड़े संथ भी कहकर गए हैं कि रात्र को भगवान का भी तिलक उतार कर फोल पती जो की चड़ीवी होती है उसे उतार कर सफ़ाई करके भगवान को सुलाना चाहिए भली ही आपकी मंदिर में ठाकुजी की चारपाई ना हो बिस्तर ना हो तब भी पूरे मंदिर को साफ करके मस्तक का तिलक हटा करके भगवान का तब ही भगवान को सुलाना चाहिए एक बात और जो सबसे महतपोड है पुराण में भगवान सीव कहते हैं मानसिक वस्तु बड़ी पवित्र मानी गई है कभी पूजा करते समय आपके पास कोई वस्तु ना हो या कोई वस्तु जादा या कम हो आप दूसरे की थाली देख कर कहते हैं सनातन धर्म का नियम है कि पूजा आमें जो समागरी ना हो उसे लेकर पस्ताना नहीं चाहिए यदि आप पूजा करते समय आपके पास जो समागरी नहीं है उसे लेकर पस्ताते हैं और जो आपके पास समागरी है उसे लेकर पूजा भी करते हैं तो वो आपकी मान नहीं होती है भगवान उसे नहीं शुविकार करते हैं इसलिए गलती से भी पूजा करते समय आपकी पाद जो सामागरी ना हो उसे ना सोचे और आपकी पाद जो सामागरी है उसे पूर मान कर पूजा करनी चाहिए